बहुत दिक्कत होती रहती है। कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। और इस वीडियो में प्यारे बच्चों मैं आपको बताने वाला हूं पाचन तंत्र। बिल्कुल हम रापचिक स्टाइल में समझने का प्रयास करेंगे प्यारे बच्चों Digestive system को, ठीक है। ये प्यारे बच्चों ये चैप्टर फाइव का अगर पुरानी वाली बुक में देखेंगे तो चैप्टर सिक्स मिलेगा, उससे मैंने एक टॉपिक निकाला है पाचन तंत्र। इस पाचन तंत्र को हम कंसेप्ट के साथ पूरे जो डाउट होते हैं ना उस सबको हम क्लियर करेंगे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग क्या कीजिए, इस लाइव स्ट्रीम को शेयर कर दीजिए, यानी लाइव सेशन को आप लोग शेयर कर दीजिए अपने अपने ग्रुप में, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, स्टार्ट करते हैं, ओके। और सभी को गुड इवनिंग, ओके, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, हाँ good evening sir, okay okay पापा की परी, ठीक है। प्रीति कुमारी हाय सर, कैसे हैं आप? मैं बढ़िया हूं। अब स्टार्ट करें हम इस क्लास को, बोलिए आप लोग स्टार्ट करें, है ना। Tanya Gupta sir is coming, okay okay ठीक है। कैसे हैं आप बताइए? मैं ठीक हूं बउआ, ओके। अब हम स्टार्ट करते हैं प्यारे बच्चों पाचन तंत्र को, यानी Digestive system को प्यारे बच्चों। तो प्यारे बच्चों यहां पे देखिए पाचन तंत्र यानी Digestive system, सिस्टम जैसे कि कंप्यूटर का भी सिस्टम है, तो सिस्टम में क्या होता है प्यारे बच्चों कि कई तरीके के जो होता है उसमें इंक्लूड होता है सिस्टम। जैसे कि मान लो सिस्टम बनाते हैं तो कंप्यूटर हो गया, सीपीयू हो गया, है कि नहीं, क्या कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ये सब मिल करके बनता है ना। तो उसी तरीके से ये पाचन तंत्र है, तो उसको हम समझेंगे प्यारे बच्चों। तो आइए हम बढ़ते आगे, जैसे कि हम समझते हैं सबसे पहले पाचन तंत्र के बारे में प्यारे बच्चों। किसके बारे में? पाचन तंत्र के बारे में, यानी Digestive system के बारे में। आखिर Digestive system किसे कहते हैं? तो यहां पे लिखा गया कि कई तंत्र मिलकर भोजन को प, आ, भोजन को पचाना पाचन तंत्र कहलाता है। कहने का मतलब कई तंत्र अगर मिल करके भोजन को जो पचाता है उसे हम क्या कहते हैं? पाचन तंत्र कहते हैं, ठीक है, यानी Digestive system कहते हैं। अब हम बात करते हैं कि आखिर पाचन कहते किसे हैं प्यारे बच्चों। पाचन को समझ लेते हैं, आखिर पाचन कहते किसे प्यारे बच्चों, है ना। जटिल पदार्थ को सरल पदार्थ में तोड़ना ही पाचन कहलाता है। कहने का मतलब जैसे कि आप रोटी खाते हैं, चावल खाते हैं, है ना, तो रोटी जब खाते हैं तो वो क्या होता है, एक जटिल पदार्थ होता है, यानी जटिल एक खाद्य पदार्थ होता है, ठीक है, जिस खाने वाले पदार्थ को खाद्य पदार्थ कहते हैं। तो वो क्या होता है, कठोर यानी जटिल कह सकते हैं कि जटिल एक खाद्य पदार्थ होता है, और उसको हम क्या करते हैं, तोड़ते हैं। पहले दांत से क्या करते हैं, तोड़ते हैं, है ना। तो यही तोड़ने की क्रिया को हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, क्या कहते हैं, देख लो मैंने पाचन लिख दिया है ना। तो जटिल पदार्थ को सरल पदार्थ में तोड़ना ही पाचन कहलाता है प्यारे बच्चों, ठीक है, आपने ये समझ लिया। और यह क्रिया जो है फिजिकल एवं केमिकल दोनों होता है प्यारे बच्चों। पाचन तंत्र की क्रिया जो होती है क्या होता है, फिजिकल और केमिकल दोनों होता है। अब आपसे मैं पूछूंगा कि या फिर आप हमसे पूछेंगे कि सर ये बता दीजिए कि फिजिकल और केमिकल क्या होता है प्यारे बच्चों, तो वो मैं आपको समझा देता हूं, ठीक है। देखो प्यारे बच्चों, फिजिकल का मतलब जैसे कि हमने रोटी को अंदर लिया तो दांत से दरर रहे हैं खूब, चबा के खा रहे हैं, ठीक है, तो ये हुआ फिजिकल।
अब दांत के अंदर जैसे हमने रोटी को लिया अंदर में, और अंदर में क्या होता है, लार होते हैं, ठीक है, वो लार उसमें मिक्स होता रहता है, जैसे हम चबाते रहते हैं तो लार भी उसमें मिक्स होता रहता है, है ना। तो लार जो मिक्स हो रहा है वो हो गया केमिकल, ठीक है, ओके। तो आप ये समझ गए कि फिजिकल एवं केमिकल दोनों तरीके से पाचन आपने समझ लिया, ओके। फिजिकल हुआ जो हम दांत से उसे तोड़ रहे हैं, और केमिकल वो हुआ कि जो हम चीज खा रहे हैं उसमें लार मिल रहा है, जिस लार को हम लाला रस भी कहते हैं, इस बात को समझना, ठीक है। तो उसे हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, केमिकल। तो अब याद रखना कि प्यारे बच्चों हमने क्या लिखा कि यह क्रिया फिजिकल एवं केमिकल दोनों होता है, यानी पाचन की जो क्रिया होती है फिजिकल भी होती है और केमिकल भी होती है। क्लियर? ये डाउट मतलब क्लियर हुआ कि नहीं? हाँ, तो पाचन का मुख्य कार्य क्या है प्यारे बच्चों? पा, देखिए पाचन का मुख्य कार्य है प्यारे बच्चों भोजन से ऊर्जा प्राप्त करना। भोजन से आखिर देखिए जैसे कि अगर हम कुछ खाते हैं, है ना, और पचवे नहीं करेगा, अपच हो जाएगा, तो हमें एनर्जी नहीं मिलेगा, यानी ताकत नहीं मिलेगा। तो पाचन का मुख्य उद्देश्य क्या है कि हमें एनर्जी प्राप्त करना। हम कोई भी चीज खाते हैं और खाने के बाद अगर वो अपच हो जाएगा तो फिर खाने का कोई फायदा ही नहीं है ना, Digestive system तो समझो खराब है। तो पाचन का मतलब यह है कि जो चीज खाते हैं उसे हमें एनर्जी प्राप्त करना है ना, ऊर्जा प्राप्त करना, शक्ति प्राप्त करना, ठीक है, वो होता है पाचन। तो मैंने यहां पे लिख दिया बाबू कि पाचन का मुख्य कार्य होता है भोजन से ऊर्जा प्राप्त करना, यानी ताकत प्राप्त करना, यानी शक्ति प्राप्त करना प्यारे बच्चों, ठीक है। ये आपने क्लियर किया, कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत। अब हम आपसे पूछेंगे कि क्या सर अगर खाते हमारा मन हुआ कि हमरा कंकड़ पत्थर खाने का मन है तो क्या कंकड़ पत्थर पच जाएगा? नहीं प्यारे बच्चों, देखिए क्या क्या चीज का पाचन होता है और क्या चीज का पाचन नहीं होता है उसके बारे में हम क्या करते हैं सबसे पहले समझ लेते हैं। अगर मैं आपसे पूछूंगा कि पाचन किसका होता है और पाचन किसका नहीं होता है तो आप कैसे जवाब देंगे? जैसे कि हम आपसे पूछेंगे क्या पानी का पाचन होता है, तो हम कहेंगे क्या पानी का पाचन नहीं होता है प्यारे बच्चों। पाचन जैसे जैसे हम पानी पीते हैं ना तो ये पचता नहीं, बल्कि इसमें क्या होता है, सोख लिया जाता है, ठीक है। तो पानी का पाचन नहीं होता है। आइए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने पाचन में एक पॉइंट लिखा है कि कार्बोहाइड्रेट हो गया, प्रोटीन हो गया, फैट हो गया, इन सब का क्या होता है प्यारे बच्चों, पाचन होता है। याद रखना, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट, इन सब का क्या होता है प्यारे बच्चों, पाचन होता है, ओके। और वही हम बात कर रहे जल हो गया, विटामिन हो गया, खनिज हो गया, इन सब का पाचन नहीं होता है प्यारे बच्चों, ठीक है। तो पाचन किसका किसका होता है प्यारे बच्चों, तो आपने देख लिया कार्बोहाइड्रेट, ये एक शक्ति है या कह लो तो ऊर्जा है समझो, ओके, ग्लूकोज भी कह सकते हो इसे, है ना। तो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन और फैट, फैट यानी वसा कह लो समझो, ठीक है, तैलीय पदार्थ में, ठीक है। तो प्रोटीन, फैट, इन सभी का क्या होता है प्यारे बच्चों, पाचन होता है। लेकिन जल, विटामिन और खनिज, इन सब का पाचन नहीं होता, ये डायरेक्ट सोख लिया जाता है। जैसे हम पानी गटक के पी लेंगे तो इसका पाचन नहीं होता, इसको सोख लिया जाता है, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं। ये सब बेसिक बातें थी, इसको आपने समझ लिया। जल्दी से आप लोग क्या कीजिए, इस लाइव स्ट्रीम को क्या कीजिए प्यारे बच्चों, शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, आगे आगे ले लेते हैं। हाँ आहार नाल, जहां से हम आहार लेते हैं यानी भोजन लेते हैं, ठीक है। तो आहार नाल के बारे में जान लेते हैं प्यारे बच्चों। यहां पे आहार नाल है ना, तो आहार नाल की लंबाई कितनी होती है प्यारे बच्चों? 32 फीट होती है। आहार नाल की लंबाई कितनी होती है प्यारे बच्चों? 32 फीट होती है। जैसे हमने भोजन ग्रहण किया और जिस जिस अंग तक यानी भोजन जहां जहां तक गया वो सारे के सारे आहार नाल होंगे और उस आहार नाल से कुछ ना कुछ पार्ट जो है वो जुड़े होंगे बॉडी के, ठीक है, पचाने वाले। ओके, तो आहार नाल की लंबाई हमारे पास कितनी होती है? 32 फीट। अगर मीटर में बात किया जाए तो 9 से 10 मीटर होता है। कितनी होती है प्यारे बच्चों? 9 से 10 मीटर होता है। यह आपने क्लियर किया है ना, आपने इसने समझ लिया, ठीक है प्यारे बच्चों। इसका पीडीएफ जो है ना हमारे पेड व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा, तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं। और ये जो भाई लाइफ प्रोसेस यानी जैव प्रक्रम का ये जो टॉपिक है, कल आपको संपूर्ण यानी वन शॉट वीडियो आपको मिल जाएंगे, इसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है प्यारे बच्चों, ठीक है। अब हम बात करते हैं, जैसे मैंने लिया कि आहार नाल की लंबाई कितनी होती है प्यारे बच्चों? 32 फीट यानी 9 से 10 एमएल होती है प्यारे बच्चों। ये आपने समझ लिया। आहार नाल का पहला भाग, आहार नाल का पहला भाग क्या है प्यारे बच्चों? मुख गुहा। मुख गुहा कहाँ है जा प्यारे बच्चों? ये देखो, ये जो हमारे पास मुख है ये है ना, यही मुख गुहा है प्यारे बच्चों। तो आहार नाल के पहले भाग को क्या कहते हैं? मुख गुहा कहते हैं, जिसे मुंह कहते हैं। क्या कहते हैं? मुंह, है ना, जिसे मुख गुहा। तो अगर आप आपसे मैं पूछूं कि आहार नाल के पहले भाग को क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, तो आप कहेंगे मुख कहेंगे या मुख गुहा कहेंगे। जैसे कि आप यहां पे देख सकती है हमारे पास क्या है, मुख गुहा है। आपने क्लियर किया? हाँ, आपने समझ लिया प्यारे बच्चों। अब बात करते हैं मुख गुहा में कुछ भाग होते हैं इसके अंदर जो आते हैं, जैसे कि दांत हो गया मुख गुहा में, है ना, दांत है ना, पीला नहीं है, उजला है हमरो, तो ये दांत हो गया। फिर हमारे पास क्या हो गया? जिह्वा हो गया। जिह्वा यानी जीभ, जीभ। हालांकि जीभ को पाचन से कोई लेना देना नहीं है। जीभ क्या करता है प्यारे बच्चों? स्वाद का पता लगाता है। जीभ क्या करते हैं? स्वाद का पता लगाता है, क्योंकि जीभ के ऊपर स्वाद कलियां पाई जाती है। यहीं से एक क्वेश्चन बनता है, जीभ के ऊपर क्या पाई जाती है? स्वाद कलियां। तो प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं कि लड़के के जीभ में जो होता है ना, स्वाद कलियां कम पाया जाता है और लड़की के जीभ में स्वाद कलियां ज्यादा पाया जाता है। इसलिए क्या है कि लड़की स्वाद का जल्दी पता लगा लेते हैं, यानी, और लड़का जो होता है वो स्वाद का कम उसे पता लगता है। ज्यादातर स्वाद का अगर पता लगाना तो लड़की ज्यादातर जान जाती है, लेकिन लड़का को थोड़ा समय लगता है, ठीक है। इसीलिए उसको किचन में रख दिया कि जाओ तुम स्वाद अपना जीभ पर रख रख के चखना, तुम्ही को पता चलेगा, है ना, खूब खाना बनाना, ठीक है। तो मुख गुहा का भाग जैसे मुख है तो इसमें दांत हो गया, ठीक है, जीवा हो गया, ये हमारे पास जीभ हो गया। तो जीभ को पाचन से लेना नहीं है, लेकिन दांत को पाचन से लेना है, क्योंकि मुख पहली भोजन का पचना मुख से ही शुरू हो जाता है, ये बात आप जानते हैं ना। हाँ, तो जीवा हो गया। अब तीन जोड़ी लार ग्रंथियां होती है, इसके अंदर लार ग्रंथियां होती है जिसे हम लाला रस कह सकते हैं ना। जैसे कि लार समझे क्या होता है, हम आपको बताते हैं। जैसे कि मन पसंदीदा आपके पास भोजन है, कोई भी भोजन हो सकता है, मिठाई हो गया, अचार हो गया। अब जैसे ही अचार के नाम लिए, अचार का नाम लिया, हमारा मुंह में पानी आ गया। वो पानी क्या है, यानी जो मुंह में जो जल आया वो क्या है, वही लार है प्यारे बच्चों, वही क्या है, लार है। लार क्या करता है प्यारे बच्चों, ये सब कीटाणुओं को मारता है। जैसे कि आगे कीटाणु को कैसे मारता है प्यारे बच्चों, तो यहाँ पे देखिए, अब देखिए मान लेते मजदूर सबको देखिएगा, चाहे हम ही हैं, मान लो हम ही मजदूर है, हम एना करके खैनी बना रहे हैं, खैनी, अब कोई मार दे हो भैया खैनी लावा ना, ठीक है, अब ओकरा हाथ में गंदा उंदा लागल है तो आराम से, या फिर हम ही हाथ में ना खैनी मिलाए, खैनी मिलाए ना, आ खैनी मिलाने के बाद कह लो भैया तू कनका खा ला, तब भैया हमारे हाथ में अगर नहीं धोए रहेंगे तो उसमें तो कीटाणु तो जरूर होगा। तो खैनी के साथ मिक्स करके कीटाणु उसके पास गया और खाया, तब मुंह में गया तो का कीटाणु सीधा कीटाणु उसका शरीर में पहुंच जाएगा? नहीं। का होता है प्यारे बच्चों, उस कीटाणु को क्या करता है, कौन मार देता है, लार मार देता है, ठीक है। और लारो न मार पाता, यानी जैसे कि हमारे मुंह के अंदर लार है और वो कीटाणु को नहीं मार पाएगा तो बच करके जाएगा तो कहाँ जाएगा, कहाँ जाएगा, तो पेटवा के अंदर ना जाएगा, तो पेट में इंतजार करना कर रहा था कौन, कौन करता है इंतजार, एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, कहता आ थोड़ा बढ़िया से बिरयानी बना देंगे, ठीक है, कहीं खा मत जइहा दिलवा के बिरयानी बना के, ठीक है। तो आगे देखते हैं, मुखगुहा में दांत हो गया, जीवा के तीन जोड़ी लार ग्रंथियां होती है। अब लार ग्रंथियां के बारे में हम समझते हैं पूरा एकदम डिटेल से प्यारे बच्चों, है ना। जैसे कि पहला हो गया पैरोटिड हो गया, दूसरा हो गया सब सबलिंगुअल और तीसरा हो गया सबमेंडिबुलर, है ना। ये हमारे पास तीन जोड़ी लार ग्रंथियां हैं। जैसे कि हम एक लार ग्रंथियां के बारे में जान लेते हैं। हमारे पास पैरोटिड जो ग्रंथि है, ये लार ग्रंथि, ये प्यारे बच्चों सांप में जहर का काम करता है। अगर मैं आपसे पूछूं कि सांप में कौन जहर का काम करता है प्यारे बच्चों, तो आप कहेंगे पैरोटिड, पैरोटिड ग्रंथि, ठीक है। आपने ये समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत प्यारे बच्चों। ये लार के रूप में सांप के अंदर क्या करता है, जहर का काम करता है। ये क्लियर। आगे हम बात करते हैं कि मनुष्य में लार कैसे बनता है और कितना लार रहता है उसके बारे में जान लेते हैं। देखो प्यारे बच्चों, यहां पे मैंने एक टॉपिक लिया, क्या लिया टॉपिक प्यारे बच्चों, कि मनुष्य में डेढ़ लीटर, एक पूर्णांक एक बट्टा दो मतलब ये है डेढ़ लीटर। तो मनुष्य में डेढ़ लीटर क्या होता है प्यारे बच्चों पर डे, यानी प्रतिदिन डेढ़ लीटर क्या बनता है प्यारे बच्चों, तो लार बनता है। क्या बनता है, लार बनता है। ओके, क्या बनता है प्यारे बच्चों, लार बनता है। ये चीज क्लियर कर लिया। तो मनुष्य में पर डे जो है प्यारे बच्चों डेढ़ लीटर क्या बनता है, लार बनता है। क्लियर, आपने समझ लिया। कितना कितना का इतना लार बन जाता है कि मुंह में से लेर चूता रहता है ना, कहता है कि लेर चू गया है, अरे वही ना लार है जो लेर चूता है मुंह में, कहता सुतल रहता है, सुतल रहता है, अब पूरे मुंह में लेर जो होता है लेबरिया आ जाता है, वही लार होता है, समझ गए ना। जैसे बोलते बोलते कितना को देखिएगा कि बोलते बोलते ना दांत में आएगा, नीचे से दांत में ले, लेर यानी लार जो होता है ना आपको दिखाई देगा, झलकेगा, है ना। तो बहुत में बच्चा में सबसे ज्यादा लार बनता है, ठीक है प्यारे बच्चों। आगे बढ़ते हैं। ओके, तो डेढ़ लीटर लार बनता। अगर मैं आपसे पूछूं कि मनुष्य में प्रतिदिन कितने लीटर लार बनते हैं, तो आप कहेंगे प्यारे बच्चों डेढ़ लीटर लार बनता है, ठीक है। अब तू लोग ये मत कहना कि सर कमेंट उमेंट नहीं पढ़ रहे हैं, अरे कमेंट नहीं पढ़ रहे तो क्या हो गया, आप लोग यहाँ ये चीज पढ़ रहे हैं ना, है ना। ओके, तो समझ में आ रही है ना बात। हाँ, तो लार बनता है। आगे देखो, लार जो होता है ना, लार में चार प्रकार के एंजाइम पाए जाता है। लार में कितने प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं प्यारे बच्चों? चार प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं। आइए उन सबके बारे में जान लेते हैं प्यारे बच्चों। हाँ, पहला जो है लाइसोजाइम। क्या है पहला? लार में कितने, हमारे मुंह में जो लार होता है उसमें कितने प्रकार के जाइम पाए जाते हैं प्यारे बच्चों? तो चार प्रकार के जाइम पाए जाते हैं। तो पहला क्या है भाई? जाइम यानी एंजाइम, सॉरी एंजाइम। तो पहला क्या है? लाइसोजाइम। लाइसोजाइम क्या करता है प्यारे बच्चों? कीटाणु को, कीटाणु जीवाणु को क्या कर देता है? नष्ट कर देता है। जैसे कि हमने समझाया कि आप मान लेते हैं कि हम कुछ खाते हैं, है ना, तो हाथ में अगर हाथ नहीं धोते हैं, हाथ नहीं धोते हैं, हाथ धोले खा लेते हैं, तो खा लेते हैं तो प्यारे बच्चों उसके साथ कीटाणु जो हमें नंगी आंखों से नहीं दिखता वो भी चला जाता है। तो जब मुंह में उसको हम खाते रहते हैं ना, तो उसमें जो कीटाणु रहता है तो उसमें मुंह के अंदर जो लार होता है ना, लार उसको नष्ट करने का प्रयास करता रहता है ना, प्रयास करता रहता है कि नष्ट करिए देता है ना, तो कीटाणु मारता है। तो मुंह में जो लार होता है उसमें लार में जो पहला एंजाइम पाया जाता है वो है लाइसोजाइम, और ये एंजाइम क्या करता है? कीटाणु और जीवाणु को नष्ट कर देता है। बात समझ में आ रही है ना, क्या कर देता है प्यारे बच्चों? नष्ट कर देता है ना। आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, दूसरा हमारे पास है टाइलिन और तीसरा हमारे पास है डाइस्टेज, है ना। ये दोनों क्या है, ये दोनों एंजाइम जो होता है, जो लार में ये दोनों एंजाइम पाए जाते हैं, ये क्या करता है प्यारे बच्चों? स्टार्च का पाचन करता है। किसका पाचन करता है प्यारे बच्चों? स्टार्च का। अब कहेंगे सर ये स्टार्च का होता है, तब बउआ जी हम बताते हैं, कभी कभी किचन रूम में थोड़ा घूम लिया कीजिएगा, और लड़की सब होगी तो तब खाली किचने में रहती है तो सबको पता चल जाए कि स्टार्च केकरा कहता है। जैसे कि आप गांव घर में देखते हुएगा कि हम लोग आटा पिसा करके लाते हैं, आप पिसाने के बाद क्या करते हैं, उसको रोटी बनाते हैं, लेकिन रोटी बनाने से पहले हम ओकरा क्या करते हैं, नाना चाल देते हैं चलनी से। चलनी के चालल दुल्हा सूप के फटकारल है, <laughs> गा लेते हैं कभी कभी, ठीक है। तो चलनी से क्या करते हैं प्यारे बच्चों, चाल देते हैं। चालने के बाद ऊपर जो चोकर नजर आता है वही स्टार्च होता है, उसी को हम मंड भी बोलते हैं, ठीक है। तो जो चोकर नजर है वही क्या है, स्टार्च है, और उसी स्टार्च का क्या करता है प्यारे बच्चों, पाचन करता है। कौन करता है? टाइलिन और डाइस्टेज, ये दोनों मिलकर के क्या करता है, पाचन करता है। ये दोनों जो एंजाइम है ना प्यारे बच्चों, दोनों का एक ही काम है, क्या करता है प्यारे बच्चों, चोकर यानी स्टार्च का क्या करता है, पाचन करता है प्यारे बच्चों। आपने इसको समझ लिया, समझ लिया ना प्यारे बच्चों। अगर मैं आपसे पूछूंगा, है ना, सोनी चौधरी, रे मैं सुपौल जिला से कथी कर रहा है तू लोग, पढ़ाई करना, बकबक काहेला करता है तू लोग, है ना, पढ़ाई कर, पढ़ाई कर, अभी पढ़ाई करेगा तो फायदा करेगा, बाद में नुकसान कर जाएगा, समझ रहा है ना, है ना। तो आपने ये समझ लिया, क्या समझा प्यारे बच्चों? तो स्टार्च का पाचन कौन करता है? तो आपने देख लिया डाइटी, डायलिन और डाइस्टेज, ये दोनों मिलकर के क्या करता है? स्टार्च का पाचन करता है। और ये क्या है? तो ये लार में पाया जाता है ये एंजाइम, आपने समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं। और स्टार्च क्या है? तो वो चोकर है जो रोटी से ना करते हैं ना। तब देखो स्टार्च का पाचन करता है ये दोनों। तो अब बताओ, मैदा का रोटी जब खाइएगा ना, मैदा का, अरारोट का, तो इस समय स्टार्च की मात्रा नहीं होती है, यानी चोकर की उसको कितना चालेगा तो उसमें चोकर नहीं निकलेगा। इसीलिए मैदा की रोटी जब खाइएगा ना तो पेटवा में गुर्र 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 करेगा। तो इसीलिए कहते हैं जिसका Digestive system कमजोर होता है ना उसको नहीं खाना चाहिए। आज जिसका स्ट्रांग होता है मैदा की रोटी नहीं खाना चाहिए ना, तो बड़ी दिक्कत होता है प्यारे बच्चों। तो आपने ये क्लियर किया, कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत प्यारे बच्चों, तो आपने ये समझ लिया। हाँ आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, अगला है म्यूकस। क्या है प्यारे बच्चों? म्यूकस। ये म्यूकस क्या करता है प्यारे बच्चों? तो म्यूकस आखिर लार में ही उपस्थित है, ये भी एक एंजाइम है जो कि लार में पाया जाता है, है ना। हमारे मुख में जो लार बनता है, लाला रस बनता है, उसी में ना पाया जाती है एंजाइम। तो ये आखिर इसका काम क्या है? तो ये भोजन को चिपचिपा बनाता है। चिपचिपा यानी समझो कि भोजन को यूं समझो फिसलने लायक बनाता है। जैसे कि हम भोजन खाते हैं तो खूब एनाना से मिलाते हैं, तो ये म्यूकस क्या करता है? भोजन को चिपचिपा बना देता है ताकि कंठ में न अटके, ताकि कंठ में न अटके, आराम से चल जाए अंदर। कहाँ चल जाए? अंदर, यानी पेट में चल जाए। पेट को हम आमाशय बोलते हैं। आगे बढ़ेंगे प्यारे बच्चे, चिंता काहे करते हैं, ठीक है। तो ये भी आपने समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो ये आपने चारों के बारे में जान गए। जो चार एंजाइम है वो किसमें पाया जाता है बाबू? लार में पाया जाता है। कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत प्यारे बच्चों, हाँ आपने समझ लिया। अच्छा, बच्चे जो होता है क्या होता है प्यारे बच्चों, कभी कभी क्या होता है, बच्चा सबको देखिएगा, धिया पुता सब वो कुछ मुंह में डाल लेता है, मिट्टी है मिट्टी मुंह में डाल दिया, कोयला है कोयला मुंह में डाल, मतलब जे पकड़ा मुंह में डाल दिया, तो उसमें तो बहुत सारे कीटाणु हैं। तो इसलिए प्रभु ने क्या किया, ईश्वर ने क्या किया कि उसके अंदर बहुत ज्यादा लार की मात्रा मतलब दे दिया। देखिएगा बच्चा सब लेर चूता रहता है ना, चूता रहता है ना, तो उसमें बहुत ज्यादा रहता है ताकि वो कीटाणु को नष्ट कर सके। आपने समझा? हाँ समझ लिया। अच्छा आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, ये तो आपने समझ लिया, ये मुख गुहा का पहला पार्ट ये समझ गया। आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, अब हम समझते हैं ग्रास नली या ग्रासिका। ग्रास नली या ग्रासिका, ये जो हमारे पास देख रही है यही हमारे पास ग्रासिका है या ग्रास नली है, इसके बारे में जानते हैं प्यारे बच्चों। याद रखना, ग्रासिका या ग्रास नली में भोजन का पाचन नहीं होता है, सिर्फ इसमें क्या होता है, ये भोजन जाने का एक रास्ता है। इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों, भोजन का पाचन नहीं होता है प्यारे बच्चों, है ना। ओके, ये आपने क्लियर कर लिया। आगे बढ़ते हैं। ओके, अब यहां देखो ग्रास नली या ग्रासिका के बारे में देखो, इसकी लंबाई कितनी होती है बाबू? तो इसकी लंबाई होता है 25 सेंटीमीटर। किस, इसकी लंबाई कितनी? 25 सेंटीमीटर। अगर मैं आपसे पूछूं कि ग्रास नली या ग्रासिका की लंबाई कितनी होती है, तो कितना कहेंगे प्यारे बच्चों, कितना कहेंगे बोलो? तो 25 सेंटीमीटर। आपने समझ लिया? बोलो, समझ में आ रही तो यस करते जाना, है ना। सर जी आप रोज पढ़ाइए ना। हाँ रोज पढ़ा रहे हैं, बल्कि शादी में चल गए थे थोड़ा, तो अभी जन्म करते शादी का सीजन, हर चीज का सीजन होता है, तो शादी में थोड़ा जाना जरूरी होता है, इसलिए चल गए थे, है ना। तो यहां तक क्लियर कर लिया, आप लोग समझ लिया ना प्यारे बच्चों। तन्या गुप्ता 25 सेंटीमीटर, हाँ ठीक है बाबू। सूरज यस, ओके ओके ठीक है। ऐसे ही आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। यहां पे तो इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों, पाचन की क्रिया नहीं होती है, यानी ग्रास नली या ग्रासिका, ये जो हमारे पास देख रहे हैं ग्रासिका या ग्रास नली, इसमें पाचन की क्रिया नहीं होती है प्यारे बच्चों। ये आपने क्लियर कर लिया। अगला पॉइंट है देखो, मुंह से आने वाली भोजन, क्या कहता है, मुंह से आने वाली भोजन पूर्ण रूप से पाचन नहीं होता है। जैसे कि हम मुंह से जो हम खाते हैं, मुंह से खाते हैं, जैसे रोटी खा लिया, चावल खा लिया, तो हम खा के कर लिए, ठीक है, तो मुंह से जब गया भोजन क्या वो पूर्ण रूप से पचा रहता है? अरे नहीं पचा रहता है, पूर्ण रूप से पचा रहता है, नहीं पचा रहता है। तो वही मैंने लिखा कि मुंह से आने वाली भोजन जो पूर्ण रूप से पाचन नहीं होता है उसे हम बोलस कहते हैं। क्या कहते हैं बाबू? बोलस कहते हैं। क्या कहते हैं? अच्छा, मुंह में हमने रोटी खाया, चावल खाया, कर लिए तो कर लिए। आ कभी कभी क्या हो गया कि कुछ उसमें मान लो कि कीड़े चला गया या कंकड़े चला गया, या कंकड़, कभी कभी खाना खाते हैं तो कंकड़ कट दे बचता है, बचता है कि नहीं बचता है? अब कंकड़ करे अरे बाप रे बाप पूरे किचकिचा दिया मुंह के रेला फेंकते हैं। आप फेंकने के बाद जो फेंक देते हैं तो वो जो देखते हैं वही क्या होता है प्यारे बच्चों, बोलस होता है। वही क्या होता है? बोलस होता है। आपने ये समझ लिया, यानी मुंह से चबाया, चबाने के बाद कभी कंकड़ पत्थर पड़ गया और उसको जो फेंकते हैं वो क्या होता है? बोलस होता है। क्या होता है? बोलस। आपने क्लियर कर लिया। अब देखिएगा मिठाई खाते हैं, मिठाई में कंकर आ गया तो हो सके तो उस कंकर को निकाल कर फिर खा जाइएगा, मन पसंद नहीं तो फेंक दीजिएगा। होता है कि नहीं होता है, है ना? तो आपने ये समझ लिया, ओके क्लियर, आपने समझ लिया। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, यहां पे ये क्लियर हो गया। हाँ, तो मुंह से आने वाली जो भोजन होता है पूर्ण रूप से पचा नहीं होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, बोलस कहते हैं। तो ये बोलस कहां जाता है प्यारे बच्चों? तो ये बोलस डायरेक्ट जाता है कहां पर प्यारे बच्चों, आमाशय में जाता है। कहां जाता है? आमाशय में। मुंह से खाया हमने, मुंह से खा करके जो चबाया वो बच गया बोलस है, बोलस को अंदर जैसे निकला तो आकर के पेट में आया। पेट को ही आमाशय कहते हैं। पेट को ही क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, आमाशय कहते हैं। जैसे पेट में आया ना तो पेट को क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, आमाशय कहते हैं। अब देखो, हाँ ये जो जैसे ये पेट है ना, अरे कैसे उघारे, बड़ी दिक्कत है, बेशर्म है हमका ना, बेशर्म नहीं है। तो पेट को हम आमाशय क्यों कहते हैं? देखिए वो पेट के अंदर वाला भाग जो होता है ना, जैसे ये हमारा है, ये है ना, तो इसके अंदर वाले भाग को हम क्या कहते हैं, पेट कहते हैं, क्योंकि अंदर क्या होता है, अमाशय होता है, क्योंकि एक्चुअल में अमाशय को ही हम क्या कहते हैं बाबू, पेट कहते हैं। और जो बाहर वाला भाग देख रहे हैं, ये ढोरी सब लौक रहा है बाहर, तो ये बाहर को क्या कहते हैं, उदर कहते हैं। क्या कहते हैं, उदर। ये जो बाहर जो नजर है, जिसको हम लोग पेट पेट बोलते रहते हैं, एक्चुअल में पेट, इसके अंदर वाले भाग को हम पेट कहते हैं, यानी अमाशय को पेट कहते हैं। बाहर जो नजर इसको उदर बोलते हैं। जैसे गणेश जी का देखिएगा लंबा निकला हुआ है ना, इतने निकला हुआ है ना, तो इसीलिए उसको हम लंबोदर बोलते हैं कि उसका उदर बा, बाहर है, समझना है ना। तो आपने इसको समझ लिया है ना, तो आपने इसको क्लियर कर लिया। आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, आमाशय से रिलेटेड हम जान लेते हैं, ठीक है। आमाशय, जैसे कि ये हमारे पास आमाशय है, ठीक है, ये आ गया ना, क्या है प्यारे बच्चों, आमाशय है, है ना। तो ये हम देखिए, ये वाला पार्ट जो ये वाला, ये आमाशय है, और इसी आमाशय को आगे जान, जानेंगे क्योंकि आमाशय को ही पेट कहते हैं। जब भी भोजन खाते हैं तो पेट में जाता है, यानी आमाशय में जाता है। और आमाशय में भोजन कितना देर ठहरता है, उसमें क्या क्या होता है, ठहरने के बाद कैसे पाचन होता है, वो सब जानेंगे प्यारे बच्चों। तो आइए हम वो सब जान लेते हैं प्यारे बच्चों, है ना। तो देखो, आमाशय यानी पेट, आमाशय कह लो या पेट कह लो, अंग्रेजी में कह लो स्टमक, ठीक है। तो इसके बारे में जानेंगे। तो यहां जो यानी आमाशय में जो भोजन होता है वो चार घंटे तक रहते हैं, यानी जो हमने खाया, जो बोलस बना वो डायरेक्ट आमाशय में आया, वो बोलस जो होता है ना प्यारे बच्चों, वो कितने देर तक रहता है उस आमाशय में, चार घंटे तक रहता है। तो चार घंटे तक खाली ऐसी रहेगा एकदम आराम से ना, चार घंटे तक रहता है। तो उसमें क्रिया होती है, पाचन की क्रिया होती है। कैसे होती है वो हम जानेंगे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो यहां पे जान लेते हैं, क्या जानेंगे प्यारे बच्चों, इस आमाशय में तीन भाग होते हैं। पहले भाग को कार्डियक कहते हैं, दूसरे को फंडिक कहते हैं और तीसरे को पाइलोरिक कहते हैं। इन तीनों का बहुत बड़ा योगदान है, उसके बारे में हम समझेंगे कि किस तरीके से भोजन को क्या करता है, पचाता है, ठीक है प्यारे बच्चों। पहला जान लेते हैं कार्डियक के बारे में। किसके बारे में प्यारे बच्चों, कार्डियक के बारे में। ओके, तो कार्डियक जान लेते हैं। ये जो हमारे पास ऊपरी भाग है यही कार्डियक है, आमाशय के ऊपरी भाग को कार्डियक कहते हैं। तो यहां मैंने लिखा यह आमाशय का ऊपरी भाग होता है, इसमें HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है, ठीक है, जो कीटाणुनाशी होता है, यानी ये कीटाणु को मार देता है। आपने कहा सर मुख में जो हम चबाते हैं खाना तो लारे कीटाणु को मार दिया, तो ये फिर काला है HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कीटाणु मारने के लिए ये आमाशय में क्यों मौजूद है? क्योंकि भैया हम जब कुछ ऐसे पदार्थ खाते हैं जिसका कीटाणु लार से नहीं मरता है, और जब लार से नहीं मरता है तो आमाशय में, आमाशय में कार्डियक भाग में एक HCl अम्ल उपस्थित है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, और वो कहता है अच्छा मतलब लार तुमको नहीं मार पाया रे, अच्छा तू आ नीचे आ, तोहर इंतजार करे छियो, यहीं पे आके तुम्हारा बिरयानी बना के खा जाएंगे, है ना। तो कहीं खा मत जइह दिलवा के बिरयानी बना के, है ना। तो ई एच सी एल अम्ल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यहाँ पे कार्डियक भाग में रहता है, कहता है आ लार तो तुमको ना मार पाया, अब हम तोरा बढ़िया से कूटेंगे, है ना। तो जो जीवाणु कीटाणु जो लार से नहीं मार पाता है, जो पेट में आता है बच करके, उसको हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उसको क्या करता है, पीट पीट करके कूच कूच करके थौआ कर देता है, मतलब उसका कहानी खत्म कर देता है, ठीक है। तो वही मैंने लिखा कि एच सी यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है जो कीटाणुनाशी होता है, यानी कीटाणु को ये मार गिराता है प्यारे बच्चों, ठीक है। क्या करता है ये? मार गिराता है। आपने ये समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत प्यारे बच्चों? हाँ आपने ये समझ लिया प्यारे बच्चों। मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, पूरे गारंटी के साथ कहता हूं, अगर पाचन तंत्र यहां से जितने चीज मैं बता रहा हूं अगर आप देख लेते हैं तो यार कहीं भी आपको दिक्कत नहीं होगा। एक ही क्वेश्चन आप मतलब पूरा जो है ना बढ़िया से छाप करके चले आओगे। ओके ठीक है, लाइक कर देना प्यारे बच्चों। आगे हम जानते हैं फंडिक के बारे में, जैसे कि ये भाग है फंडिक। फंडिक में क्या होता है प्यारे बच्चों उसके बारे में जान लेते हैं। देखो इसमें कांटा नुमा रूजी होता है, यानी इसके अंदर जो होता है प्यारे बच्चों फंडिक में इस तरीके से क्या होता है, कांटा नुमा संरचना होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों, रूजी बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है, कांटा नुमा संरचना होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, रूजी बोलते हैं। अब देखिए ये रूजी जो होता है कांटा रहता है, है ना। आप कभी कभी आप जब भोजन खाते हैं ना, आप कोनो दिन खैबे नहीं किए किसी कारणवश, भूखे रह गए, तो ई रूजी जो है ना एकदम खड़ा हो जाएगा टाइट, क्योंकि कांटा नुमा है। और जैसे ही बैठिएगा ना तब पेटवा में टूब टूब करेगा, तो कहे मम्मी के मम्मी पेट दर्द करैया है ना, काहे काहे कि तू तो भूखे था ना, तब भूखे था तो भाई जो हमारे पास पेट में यानी आमाशय में वो जो देख रहे हैं फंडी का जो भाग है, जो कांटा नुमा संरचना है, वो रूजी बोलते हैं, वो खड़ा हो जाता है खाली पेट में खड़ा हो जाता है। और खड़ा हो जाने के बाद क्या होगा जानता है ना, पेटवा में टूब टूब करेगा। इसीलिए भूखा मत रहना, खाओ करके मस्त रहना, ठीक है। समझ गए बात, समझ में आई ना बात प्यारे बच्चों, समझ में आई? ओके समझ में आई तो यस करना, ठीक है। ये समझ गया रूजी के बारे में। तो इसमें कांटा नुमा रूजी होता है, यानी कांटा नुमा संरचना होता है जिसे हम रूजी बोलते हैं, ठीक है। जब हम भूखा रहते हैं तो चुभता रहता है, क्या होता है, चुभता रहता है, इसलिए भूखा मत रहना। एवं भोजन को रोक कर रखता है, ये क्या करता है, भोजन को रोक कर, जब हम भोजन खाते हैं तो इसके अंदर रोक करके रखता है, ठीक है। आगे बढ़ते प्यारे बच्चों पाइलोरिक के बारे में जान लेते हैं, यानी जो हमारे पास ये भाग है पाइलोरिक, इसके बारे में जान लेते हैं प्यारे बच्चों। ये पाइलोरिक होता है क्या प्यारे बच्चों, ठीक है। देखो प्यारे बच्चों हम आपको कहते हैं ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना, ठीक है। और हम कहते हैं सभी का जितना पढ़ाते हैं, मैं कहता हूं प्यारे बच्चों एग्जाम से पहले पूरा सिलेबस जो है ना वो कंप्लीट हो जाएगा प्यारे बच्चों आप लोगों का, ठीक है। और प्यारे बच्चों इस सभी का पीडीएफ नोट्स सब लेना चाहते हैं तो यार नंबर है पचासी इक्यासी अस्सी, ओके, उनतीस उनतीस, पचासी इक्यासी अस्सी उनतीस उनतीस, यहां पे मैसेज करना कि कहना कि सर हमें Pankaj sir का कोर्स लेना है, हमारी टीम आपको रिप्लाई दे देगी प्यारे बच्चों, है ना। आपने समझ लिया तो पाइलोरी के बारे में समझ लिया कि इसमें जठर ग्रंथि होता है जिसे जठर रस निकलता है। इसमें क्या होता है प्यारे बच्चों, जठर ग्रंथि होता है जिससे क्या होता है, जठर रस निकलता है प्यारे बच्चों। ये आपने क्लियर किया? हाँ क्लियर किया। ओके आगे बढ़ते प्यारे बच्चों, जठर रस दो रसों से मिलकर बना होता है। ये जो हमारे पास जठर रस होता है ये कितने रसों से मिलकर के बनाता है, दो रसों से मिलकर के बना होता है। एक होता है रेनिन, इसी में जो पाइलोरिक का ही भाग है, इसमें क्या होता है पाइलोरिक में, इसमें जठर ग्रंथि होता है जो, जिससे जठर रस निकलता है, और यही जठर रस जो है ना दो, दो रसों से मिलकर के बना होता है, एक रेनिन और दूसरा पेप्सिन। पहला है रेनिन और दूसरा क्या है प्यारे बच्चों, पेप्सिन है। अब बात जा रही है ना सबको, है ना। दूसरा क्या है, पेप्सिन है प्यारे बच्चों, है ना। तो पेप्सिन, तो ये क्या करता है प्यारे बच्चों, दूध से क्या करता है, ये दही बनाता है। क्या करता है प्यारे बच्चों, ये दूध से क्या करता है, दही बनाता है। रेनिन का काम क्या है प्यारे बच्चों, दूध से दही का बनाना, ठीक है। दूध से क्या करना, जैसे हम दूध खाते हैं तो दूध इसके अंदर जाएगा तो आमाशय में एक भाग है जिसका नाम है आ, आ, क्या है, पाइलोरिक। पाइलोरिक क्या करता है, पाइलोरिक के अंदर भी कौन भाग है वो देख लो हमारे पास, रेनिन। रेनिन क्या करता है, ये जब दूध खाते हैं दूध से इसको पहले क्या करता है, दही बना देता है, ठीक है। तो आप चाहो दूध, क्योंकि दूध भी खाएंगे तो दही बनेगा, इससे अच्छा दही गटक लेना, ठीक है। आपने ये समझ लिया। उसके बाद हम आगे चलते हैं पेप्सिन के बारे में। पेप्सिन क्या है प्यारे बच्चों, तो पेप्सिन जो होता है प्रोटीन का पाचन करता है, यानी इसके अंदर जो प्रोटीन आता है वो प्रोटीन का पेप्सिन क्या करता है, पाचन करता है और उस प्रोटीन को पेप्टो में बदल देता है। प्यारे बच्चों हमने यहां नहीं लिखा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपने ये समझ लिया। आगे बढ़ते, अच्छा ये समझ लेते हैं, हाँ चलो ये तो क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, आगे नहीं है क्या, आगे आगे चलिए, आगे अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, हम आपको समझाते थे चित्र की मदद से। जैसे ही चित्र है तो आमाशय तक तो आपने समझ लिया। अब आमाशय में जैसे कि आपने देखा कि चार घंटे क्या होता है, भोजन यहाँ पे ठहरते हैं, और चार घंटे रुकने के बाद इसमें यह नहीं कि सोझे रुका रहता है, इसमें क्रिया होता है, जो क्रिया हमने इसकी मदद से समझा दिया प्यारे बच्चों। अब उसके बाद डायरेक्ट कहाँ आता है प्यारे बच्चों, तो ये आता है छोटी आंत में। कहाँ आता है, इस आमाशय से प्यारे बच्चों, ये देखो इस छोटी आंत में देख रहे हैं, ये जो नीचे है ये, ये छोटी आंत में आता है, ठीक है। और छोटी आंत में ही भोजन का पूर्ण पाचन होता है। छोटी, अगर भोजन का कोई पूछे कि भोजन का पाचन कहाँ होता है, तो आप कहना है छोटी आंत में भोजन का पूर्ण पाचन होता है। और छोटी आंत में जो आता है तो जब आने के बाद क्या आता है, ये देखो ये जो रेखा है यहां से, यहां से एक बड़ी आंत में निकल जाता है। बड़ी आंत में वो आने के बाद वो भोजन जो होता है वो भोजन नहीं कहलाता है, एक लैट्रिन का रूप ले लेता है जो पीला कलर का होता है, ठीक है। जब हम नृत्य क्रिया करते हैं तो ये क्या करता है, गुदा द्वार के द्वारा बाहर निकल आता है, जिसे हम शिश्न भी कहते हैं, ठीक है। तो इसके द्वारा क्या होता है, बाहर आ जाता है। तो आपने देखा कि कैसे हमने खाया, किस तरीके से पाचन हुआ और किस तरीके से बाहर निकल गया नृत्य क्रिया के दौरान ये गुदा द्वार से, है ना। तो आपने पाचन तंत्र को बेहतरीन तरीके से आ, समझ लिया प्यारे बच्चों, ओके। इसका पीडीएफ मिल जाएगा हमारे पेड व्हाट्सएप ग्रुप में। अब आप लोगों से हम बात करेंगे, ठीक है। एक कह रहा है तन्या सेटिंग आ, सेटिंग हो गया, कोई क्या सेटिंग हो गया रे, तू लोग यही करता है। <laughs> हाँ तो लोग यह करता है, सेटिंग करने आता है, मार मार के भुजिया बना देंगे तुम लोगों को, बेवकूफ कहीं का, ठीक है। अच्छा ये तो हमने एक टॉपिक बना करके लाया प्यारे बच्चों। अब प्यारे बच्चों ये देखो नई वाली बुक में ये जो जैव प्रक्रम है प्यारे बच्चों, जैव प्रक्रम या लाइफ प्रोसेस है, ये नई वाली बुक में चैप्टर फाइव में हो गया। पुरानी वाली बुक में क्या था, चैप्टर सिक्स में था, क्योंकि नई वाली बुक में जो हमारे पास तत्वों का आवर्त वर्गीकरण है वो हटा दिया है उसको पांचवा चैप्टर से, और पांचवा चैप्टर में इसको रख दिया है। तो प्यारे बच्चों कल जो है पूरा डिटेल के साथ यानी वन शॉट वीडियो आएगा, जरूर देखना प्यारे बच्चों, उसमें सारा टॉपिक को क्लियर, पाचन तंत्र हो गया, श्वसन तंत्र हो गया, उत्सर्जन तंत्र हो गया, ठीक है, है ना, निर्जीव हो गया, सजीव हो गया, वाष्पोत्सर्जन हो गया, उसके बाद क्या हो गया, प्रकाश संश्लेषण हो गया, ये सारा टॉपिक जो है प्यारे बच्चों कल एक वीडियो में मिल जाएगा आपको प्यारे बच्चों, ठीक है। तो कल आठ बजे जरूर आप लोग जुड़िएगा, ठीक है। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक करना और दोस्तों को भी शेयर करना, ठीक है प्यारे बच्चों। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। ओके चलो एंड करते हैं इस क्लास को।